नमस्कार, जय हिंद। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका Study Lovers Family में। और फिर से एक और मॉडल पेपर, ये हमारा उत्तराखंड स्पेशल मॉडल पेपर है। उत्तराखंड के 50 एमसीक्यू हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। और पिछला वीडियो जो हमने बनाया था वो एक फुल लेंथ टेस्ट था, जो कि VDO VPDO Ro Aro के लिए इंपॉर्टेंट हंड्रेड एमसीक्यूज़ का था। तो वो अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखें। उत्तराखंड स्पेशल सीरीज़ का ये हमारा दूसरा वीडियो है। इससे पहले हम एक वीडियो पचास एमसीक्यू डिस्कस कर चुके हैं। उसमें से आप में से बहुत सारे लोगों ने 45 प्लस मार्क्स लाए थे और कमेंट बॉक्स में बताया भी था। तो बहुत अच्छा लगता है आपका रिस्पॉन्स देखकर। और इस वीडियो में अब ये देखना है कि आप फिर से इसमें 45 प्लस मार्क्स ले आते हैं। क्वेश्चन ईजी टू मॉडरेट हैं, काफ़ी अच्छे सवाल आपको देखने को मिलेंगे। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। अटेम्प्ट करिएगा और अपने मार्क्स जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। सबसे पहला प्रश्न आज का, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले की जनसंख्या सबसे कम है? सबसे कम जनसंख्या वाला जिला बताना है। तो सही उत्तर हो गया रुद्रप्रयाग। आप अटेम्प्ट करते हुए चल सकते हैं और अपने मार्क्स काउंट करते रहिएगा। एंड में अपना स्कोर जरूर बताएं। थारू जनजाति अधिक जनजाति अधिकांशतः किस स्थान के निवासी हैं? तो थारू जनजातियों का जो मुख्यतः निवास स्थान है वो है आपका उधम सिंह नगर। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। उत्तराखंड के जनपदों में प्रांत के किस जनपद में शिक्षितों का प्रतिशत सबसे कम है? यानी सबसे कम शिक्षितों का प्रतिशत यानी साक्षरता प्रतिशत सबसे कम किसकी है इन जनपदों में से? तो सही उत्तर आपका है हरिद्वार। हरिद्वार का हरिद्वार में शिक्षितों का प्रतिशत सबसे कम है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तराखंड में नहीं पाई जाती है? तो इनमें से देखिए बोक्सा उत्तराखंड की है, भोटिया उत्तराखंड की है, राजी भी उत्तराखंड की है, खरवार जनजाति जो है ये उत्तराखंड की नहीं है। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्न उत्तराखंड के निम्न जनपदों में किसमें अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या सबसे अधिक है? तो एस सी एस टी की बात कर रहे हैं, एस टी शेड्यूल ट्राइब्स जो होते हैं उनकी जनसंख्या सबसे अधिक जो ये उधम सिंह नगर में है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न हमारे पास है, 2011 की जनगणना के आधार पर उत्तराखंड उत्तराखंड में नैनीताल जिले का स्थान है। तो नैनीताल जिले का स्थान बताना है 2011 की जनगणना के अनुसार। तो जैसे कि सबको पता ही है, सबसे जो नैनीताल की जन जनसंख्या है वो चौथे स्थान पर है नैनीताल, हो गया हरिद्वार का, और दूसरा आपका देहरादून का है, तीसरा आपका उधम सिंह नगर का है यूएस नगर, और चौथा आपका नैनीताल है। तो चौथा स्थान है नैनीताल। अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से उत्तराखंड का देश में कौन सा स्थान है? जनसंख्या की दृष्टि से उत्तराखंड का बीसवां स्थान है देश में। ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर हो जाएगा।
वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य में न्यूनतम साक्षरता दर किस जिले में थी? सबसे कम साक्षरता दर बतानी है किस जिले में थी। सही उत्तर हो जाएगा आपका उधम सिंह नगर, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। इनमें से बताना है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य का लिंगानुपात है, तो उत्तराखंड राज्य का लिंगानुपात हमें बताना है 2011 की जनगणना के अनुसार। हमारा है नौ सौ तिरसठ, तो उत्तराखंड का लिंगानुपात जो है वो नौ सौ तिरसठ है 2011 की जनगणना के अनुसार। अगला प्रश्न देखते हैं। वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर उत्तराखंड के किस जनपद की ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक है? सबसे ज़्यादा ग्रामीण जनसंख्या जो है किस जनपद की है? तो सही उत्तर है आपका हरिद्वार। हरिद्वार की जनसंख्या सबसे ज़्यादा भी है और ग्रामीण जनसंख्या भी और शहरी जनसंख्या भी हरिद्वार की ही सबसे ज़्यादा है। अगला प्रश्न देखिए, उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व है, जनसंख्या घनत्व बताना है उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व इनमें से कितना है। ऑप्शन देख सकते हैं 159, 165, 170 या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है इनमें से कोई नहीं, क्योंकि उत्तराखंड का जो जनसंख्या घनत्व है वो आपको ध्यान रखना है 189 है। तो ये उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व हो गया। अगला देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में महिला साक्षरता प्रतिशत है। महिला साक्षरता प्रतिशत उत्तराखंड में है 70%, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। उत्तराखंड की दूसरी सबसे अधिक जनसंख्या वाली जनजाति है, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाली दूसरी जनजाति बताना है। सही उत्तर है आपका जौनसारी। और आपके लिए आज का सवाल ये है कि प्रथम कौन है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है। अगला देखिए, उत्तराखंड के किस जिले में बागनाथ मंदिर स्थित है? तो बागनाथ मंदिर स्थित है आपका बागेश्वर में, ऑप्शन नंबर सी। आप कनेक्ट करके याद रख सकते हैं, बागनाथ बागेश्वर। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा मंदिर उत्तराखंड में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है? तो उत्तराखंड में इनमें से सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित है तुंगनाथ, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। उत्तराखंड के किस जनपद में हर की दून स्थित है? तो हर की दून किस जनपद में स्थित है, बहुत फेमस है हर की दून, और यह स्थित है आपके उत्तरकाशी जनपद में, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। बद्रीनाथ धाम के कपाट खोलने की तिथि किस दिन निश्चित की जाती है? तो एक निश्चित दिन है बद्रीनाथ धाम के कपाट खोलने की तिथि निर्धारित करने के लिए बसंत पंचमी के दिन निर्धारित किए जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, चौबटिया प्रसिद्ध है। चौबटिया बहुत फेमस है, एक तरह से बागान है, फल बहुत तरह तरह के फल यहाँ पर उगाए जाते हैं, तो बागान एवं फल शोध केंद्र के लिए प्रसिद्ध है चौबटिया। ये उत्तराखंड के अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, फूलों की घाटी की खोज किसने की थी? फूलों की घाटी की खोज की थी फ्रैंक एस स्मिथ ने। अगला प्रश्न देखिए, तुंगनाथ जो कि पंच केदारों में से एक है, पर शिव के किस अंग की पूजा होती है? तो तुंगनाथ पंच केदारों में से एक है तुंगनाथ, और इसमें यह बताना है कि शिव के कौन से अंग की पूजा होती है। सही उत्तर है आपका बाहाँ की पूजा होती है यहाँ पर, बाहाँ और हृदय की। कभी क्वेश्चन में ये भी पूछ लिया जा सकता है, तो बाहाँ और हृदय की पूजा होती है कहाँ पर? तुंगनाथ में।
अगला प्रश्न देखिए, ऋषिकेश को इस नाम से भी जाना जाता है। तो प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है कि विश्व की योग राजधानी किसे कहते हैं, तो सही उत्तर आपका ऋषिकेश है। तो ऋषिकेश को कहा जाता है विश्व की योग राजधानी। ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस जनपद में सिखों का पवित्र स्थल रीठा मीठा साहिब स्थित है? रीठा मीठा साहिब आपका स्थित है चंपावत जनपद में। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्न में पाताल भुवनेश्वर क्या है? पाताल भुवनेश्वर एक गुफा है, बहुत फेमस क्वेश्चन है ये, बार बार पूछ लिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आमतौर पर हरिद्वार में कुंभ मेले की समयावधि मानी जाती है। तो आमतौर पर हरिद्वार में जो कुंभ मेला लगता है उसका जो समय अवधि है वो क्या है? सही उत्तर है आपका मकर संक्रांति से बैसाखी तक। Option number B correct answer हो जाएगा। रावण की तपस्थली बैरासकुंड स्थित है। तो रावण की तपस्थली माना जाता है बैरासकुंड, ये किस जिले में स्थित है? यह है आपका चमोली जिले में स्थित। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से अनासक्ति आश्रम किस जिले में है? यहाँ पर अनासक्ति योग टीका भी महात्मा गांधी जी ने लिखी थी कौसानी में, तो वो कहाँ किस जिले में है? बागेश्वर में। Option number A correct answer है। विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है। विश्व पर्यटन दिवस आपका 27 सितंबर को मनाया जाता है। उत्तराखंड का महत्वपूर्ण पर्यटन क्षेत्र खिरसू निम्न में से किस जिले के अंतर्गत आता है? तो खिरसू आता है आपका पौड़ी गढ़वाल के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। रिवर राफ्टिंग के लिए उत्तराखंड में स्थान है। तो रिवर राफ्टिंग के लिए उत्तराखंड में स्थान है आपका इनमें से Devprayag. Option number C correct answer है। औली मुख्य रूप से प्रसिद्ध है। अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन आपको कंफ्यूज करने के लिए दिए गए हैं, स्कीइंग भी दे दिया, राफ्टिंग भी दे दिया, पैराग्लाइडिंग भी दे दिया और उपयुक्त में से कोई नहीं दे दिया। तो सही उत्तर इसका है स्कीइंग के लिए प्रसिद्ध है औली। पाताल भुवनेश्वर जो गुफा है, अभी हमने डिस्कस किया था क्वेश्चन, पाताल भुवनेश्वर क्या है? तो एक गुफा है और किस जनपद में स्थित है? तो पिथौरागढ़ जनपद में पाताल भुवनेश्वर गुफा स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, उत्तराखंड के पांच प्रयाग हैं। तो पांच प्रयागों के नाम आपको जरूर ध्यान रखने हैं। देखिए कंफ्यूज करने के लिए आपको ऑप्शन देख सकते हैं, यहाँ पर अलग अलग टाइप से दिए हैं। सही उत्तर आपका है ऑप्शन नंबर डी, रुद्रप्रयाग, देवप्रयाग, कर्णप्रयाग, नंदप्रयाग और विष्णुप्रयाग। अगला प्रश्न देखते हैं, 2001 से 11 के दौरान उत्तराखंड में दशकीय वृद्धि दर थी। तो 2001 से और 2011 के बीच में उत्तराखंड की दशकीय वृद्धि दर 18.81% थी। निम्नलिखित में से किस जिले में न्यूनतम जनसंख्या नगरीकरण प्रतिशत है? यानी जनसंख्या का नगरीकरण जिस जिले में सबसे कम हुआ है प्रतिशत में, उस जिले का नाम बागेश्वर है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तराखंड की कुल जनसंख्या देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो उत्तराखंड की कुल जनसंख्या देश की जनसंख्या का 0.83% है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जिला उत्तराखंड का न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाला जिला है? यानी सबसे कम दशकीय वृद्धि किस जिले में रही है? तो नकारात्मक वृद्धि भी रही थी पौड़ी गढ़वाल में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कितने जिलों में लिंगानुपात हजार से अधिक है? अब ऐसे जिलों के नाम बताने हैं कितने जिलों में हजार से अधिक है लिंगानुपात। तो सही उत्तर इसका है सात जिले उत्तराखंड में ऐसे हैं जिनका लिंगानुपात हजार से अधिक है और उन जिलों में आपको ध्यान रखने हैं, नाम ध्यान रख सकते हैं। एक तो अल्मोड़ा हो गया, अल्मोड़ा हो गया पहला, दूसरा हो गया आपका रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग में भी हज़ार से ऊपर है। तीसरा आपका जो है वो पौड़ी गढ़वाल है, पौड़ी गढ़वाल हो गया। और चौथा आपका हो गया, चौथा जो जिला है आपका वो बागेश्वर है, चार ये हो गया, चौथा जिला बागेश्वर हो गया। और अगर पांचवें जिले की बात करें तो पांचवा जिला आपका जो है वो टिहरी गढ़वाल है। और छठवां जिला जो है आपका, छठवां आपका पिथौरागढ़ है और सातवां जिला आपका चमोली है। तो ये सात जिलों को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि क्या होता है कि पूछ लिया जाता है कि एक तो कितने ज़िले हो गए, तो ये तो हमारे पास आसान हो गया याद रखने के लिए कि सात ज़िले हैं, कौन कौन से ज़िले हैं ऐसा नहीं पूछा जाएगा, लेकिन ज़िले दे सकता है, जैसे टिहरी, उत्तरकाशी, ऐसे चार ज़िलों का सेट दे दिया और उनमें से पूछ लिया कि किसका लिंगानुपात जो है हज़ार से अधिक है, तो थोड़े से ये ज़िले आपको ज़रूर ध्यान में रखने हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखते हैं, 2001 से 11 के मध्य उत्तराखंड में शहरी आबादी में दशकीय वृद्धि दर थी। तो शहरी आबादी में दशकीय वृद्धि दर बताना है, सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर ए 39.94%। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस जिले में वशिष्ठ गुफा अवस्थित है? तो वशिष्ठ गुफा बताना है किस जिले में स्थित है। वशिष्ठ गुफा आपका टिहरी गढ़वाल में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस जिले में सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या प्रतिशत है? कौन सा जिला है जहां पर अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का सबसे ज़्यादा प्रतिशत निवास करता है? सही उत्तर आपका उधम सिंह नगर है, ऑप्शन नंबर ए। अगर देखिए, अलकनंदा और पिंडर नदी के संगम को कर्णप्रयाग कहते हैं। तो ये तो सभी को पता है कि कर्णप्रयाग में अलकनंदा और पिंडर नदी का संगम होता है। यह किस जिले में स्थित है? तो ये आपका कर्णप्रयाग जो है ये आपका चमोली जनपद में स्थित है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो प्रयाग जो है आपके चमोली में है, बाकी के रुद्रप्रयाग में है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि कर्णप्रयाग जो है वो चमोली जिले में है। निम्नलिखित में से किस जिले में शंकर गुफा अवस्थित है? शंकर गुफा आपका टिहरी गढ़वाल जनपद में है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार शिशु लिंगानुपात में कितने अंकों की गिरावट हुई है? तो शिशु लिंगानुपात में बताना है कितने अंकों अंकों की गिरावट हुई है। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, 18 अंकों की गिरावट हुई है, क्योंकि 2001 में 2001 की जनगणना के अनुसार जो शिशु लिंगानुपात था वो 908 908 था और 2011 के अकॉर्डिंग 2011 के अकॉर्डिंग ये जो है आठ सौ आठ सौ नब्बे रह गया है। तो यानी कुल कितने अठारह अंकों की गिरावट हुई है, ये आपको ध्यान रखना है, ऑप्शन नंबर डी। और शिशु लिंगानुपात भी पूछा जा सकता है, 2011 में 890 दो हज़ार आठ ग्यारह में आठ सौ नब्बे हो गया है, जबकि दो हज़ार एक में नौ सौ आठ था। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा दर्शनीय स्थल नैनीताल में अवस्थित नहीं है? अब इनमें से बताना है कि कौन सा नैनीताल में अवस्थित नहीं है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कमलेश्वर मंदिर। कमलेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये भी आप ध्यान रखिए, कमलेश्वर मंदिर जो है आपका ये श्रीनगर में है। तो श्रीनगर में है आपका कमलेश्वर मंदिर, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस वर्ष the zoological survey of India की स्थापना की गई? The zoological survey of India की स्थापना होती है आपके 1916 में, 1916 में। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस नदी पर कोटेश्वर महादेव मंदिर अवस्थित है? तो किस नदी पर कोटेश्वर महादेव मंदिर अवस्थित है? सही उत्तर आपका अलकनंदा नदी पर स्थित है कोटेश्वर महादेव मंदिर। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यटन स्थल पौड़ी गढ़वाल में अवस्थित नहीं है? अब इनमें से देखिए आप, सही उत्तर आपका है सुरकंडा देवी। अब इसका मतलब है कंडोलिया मंदिर पौड़ी गढ़वाल में है, ज्वालपा देवी मंदिर पौड़ी गढ़वाल में है, किशोराय मठ भी पौड़ी गढ़वाल में है और सुरकंडा देवी का मंदिर यह आपका टिहरी गढ़वाल में है। तो ये आपको ध्यान रखना है, सुरकंडा देवी का मंदिर टिहरी गढ़वाल में हो गया और बाकी सब ये पौड़ी गढ़वाल में है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस जिले में न्यूनतम शिशु लिंगानुपात है? सबसे न्यूनतम शिशु लिंगानुपात बताना है इनमें से। सही उत्तर है आपका पिथौरागढ़, और न्यूनतम है तो इसलिए डेटा भी थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा, आठ सौ सोलह, आठ सौ सोलह जो है शिशु लिंगानुपात है किसका? पिथौरागढ़ का। ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि सबसे न्यूनतम शिशु लिंगानुपात है, इसलिए ये आंकड़ा आपको जरूर याद रखना है। देश में लिंगानुपात के मामले में उत्तराखंड का स्थान कौन सा है? तो लिंगानुपात के मामले में उत्तराखंड का स्थान है तेरहवां। ये आप कनेक्ट करके रख सकते हैं, उत्तराखंड में तेरह जिले हैं और तेरहवां स्थान यहाँ पर लिंगानुपात में उत्तराखंड का देश में स्थान है। तो ये कुल हमने फिफ्टी एमसीक्यू डिस्कस किए। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। आपने कितना स्कोर किया ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताएं, और क्लास पसंद आती है तो अपने दोस्तों तक शेयर करें और लाइक करें वीडियो को। और बाकी thanks a lot for listening. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।